मेरे YouTube channel vidhyadan पर आपका हार्दिक स्वागत है। आज हम करेंगे अगला प्रश्न जो अब की हमारा प्रैक्टिस नंबर होगा आठ, जो railway group d और एनटीपीसी के लिए डिजाइन किया गया है। तो शुरू करते हैं पहले प्रश्न से। पहला प्रश्न है कि ऊपर की ओर फेंके जाने पर पत्थर नीचे की ओर गिरने का कारण क्या है? जब कोई पत्थर ऊपर की ओर फेंकते हैं तो नीचे की ओर ही वो क्यों गिरता है, इसका कारण क्या है? तो आपको पता है कोई भी चीज़ नीचे क्यों गिरती है, उसका कारण है ऑप्शन सी, गुरुत्वाकर्षण बल। थोड़ा सा पेन को मैं पतला कर लेता हूँ, काफ़ी मोटी है। अब करते हैं। तो अगला प्रश्न है, भोजन में भोजन में शरीर को ऊर्जा प्रदान करने वाला अवयव क्या है? यानी किसकी वजह से शरीर को ऊर्जा मिलती है? तो आपको पता है ना, सबसे ज़्यादा जो भोजन से ऊर्जा प्राप्त होती है वो प्राप्त होती है कार्बोहाइड्रेट के जरिए। अगले प्रश्न पर आते हैं। ये प्रैक्टिस है इसीलिए इसमें ज़्यादा एक्सप्लेन नहीं करूंगा, जहां मुझे लगेगा एक्सप्लेन करना है मैं वहां पे करता रहूंगा। अगला प्रश्न, निम्नलिखित में से कौन सा एक कोशिकीय जीव नहीं है? केचुआ, जीवाणु, अमीबा या पैरामीशियम? तो आपको पता है ना, केचुआ एक बहुकोशिकीय जीव है जो एनिलिडा संघ के अंदर आता है, तो यह एक कोशिकीय जीव नहीं है, यह बहुकोशिकीय जीव है। अगला सवाल है, निम्नलिखित में से कौन सा एक कोयले का प्रकार नहीं है? तो आपको बताना, आपको बताना चार तरह का कोयला होता है तो उसमें एक, एक नहीं है, लिमोनाइट, लिग्नाइट, एंथ्रासाइट या बिटुमिनस। तो इसका सही आंसर है ऑप्शन ए, लिमोनाइट। ये एक तरह का कोयला नहीं है, ये एक तरह का अयस्क होता है। अगले प्रश्न पर आते हैं। अगला प्रश्न है, साइटोलॉजी है, साइटोलॉजी में किसका अध्ययन किया जाता है? जीवाणुओं का अध्ययन, फसलों का अध्ययन, कोशिकाओं का अध्ययन या जनसंख्या का अध्ययन? तो इसका सही आंसर साइटोलॉजी कहते हैं हम कोशिकाओं का अध्ययन, यह कहलाता है साइटोलॉजी। अगले प्रश्न पर आते हैं। जब एक कण को किसी प्रारंभिक वेग से विक्षेपित किया जाता है तो यह 50 मीटर की दूरी तय करती है। जब इसे उसी तल से इसे दोगुने वेग से प्रक्षेपित किया जाता है तो इसकी दूरी कितनी होगी, ये बताएं। एक बात को ध्यान रखें, जब वेग को दो गुना बढ़ाया जाता है, जब भी वेग को दो गुना बढ़ाया जाता है तो जो दूरी होती है उसका चार गुना बढ़ जाती है। वेग दो गुना बढ़ाएंगे तो दूरी चार गुना बढ़ती है। तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन पचास है ना, तो पचास का चार गुना दो सौ हो जाएगा इसका सही आंसर। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सबसे बड़ा है? ब्रह्मांड, आकाशगंगा, तारा या विश्व? तो आपको पता है ना, ब्रह्मांड के अंदर ही सब कुछ आता है, तो इसका मतलब है ऑप्शन सी, ब्रह्मांड सबसे बड़ा होता है। अगला प्रश्न है, सौर मंडल के सभी पिंडों की गति किससे नियंत्रित होती है? यानी सौर मंडल में जितने भी ग्रह हैं, पिंड हैं, एस्टेरॉइड्स हैं, वो उसको कंट्रोल कौन करता है, किसकी वजह से? तो आपको पता है सभी के सभी जो कंट्रोल होते हैं वो सूर्य के गुरुत्वाकर्षण बल के कारण ही कंट्रोल होते हैं। सभी ग्रह उपग्रह इसी के कारण चक्कर लगाते हैं सूर्य के। अगला है, जलपला दर्रा कहाँ पर है? जलपला दर्रा सिक्किम, अरुणाचल प्रदेश, उत्तराखंड या हिमाचल प्रदेश? तो आपको पता ना जलपला दर्रा है सिक्किम के अंदर। चलो मैं आपसे एक सवाल पूछता हूँ, आप मुझे बताएं दिफू दर्रा कहाँ पे है? दिफू, दिफू दर्रा कौन से राज्य में है? अगले प्रश्न पर आते हैं, पानीपत का तृतीय युद्ध किसके बीच लड़ा गया? पानीपत का तृतीय युद्ध किसके बीच लड़ा गया? अफगान एवं सिख, मराठा एवं सिख, अफगान एवं शाह आलम या अफगान एवं मराठा। तो आपको पता ना पानीपत का युद्ध जो हुआ वो अफगानों और मराठों के बीच हुआ, पानीपत का तीसरा युद्ध हुआ। अगला सवाल, एक बटा दो द्रव्यमान की कोई वस्तु जिसका वेग टू वी है का संवेग क्या होगा? तो इसको आसानी से निकाल सकते हैं। तो आपको संवेग का फार्मूला पता है, संवेग बराबर होता है P बराबर एम वी। तो m का मान है one by two into V का मान है टू वी, टू वी. तो टू से टू कैंसिल हो जाएगा, यहाँ पे बचेगा m, यानी कि इसका सही आंसर हो गया एम बी, इसका यानी कि सॉरी इसका सही आंसर हो जाएगा option D, option D M V, ये हो गया इसका सही आंसर। अगला सवाल है, अगला सवाल है किस प्रक्रिया द्वारा एक पदार्थ वाष्प स्थिति से द्रव्य स्थिति में परिवर्तित हो जाता है? यानी कोई चीज़ वाष्प से द्रव्य में कब किस प्रक्रिया द्वारा एकत्रित होती है? तो याद रखें जब पानी जम जाता है तो उसको कहते हैं हिम, हिमीकरण यानी कि फ्रीजिंग, और जब कोई वाष्प पानी बन जाए तो उसे कहते हैं कंडेंसेशन या संघनन। तो जब कोई वाष्प द्रव्य में बदलता है तो उसे कहा जाता है संघनन। अगला सवाल है, वायु निर्या निर्वात में प्रकाश की गति कितनी है? आपको पता ना, बिल्कुल आसान है सवाल, ऑप्शन नंबर इसका बी, प्रकाश की गति होती है तीन गुणे दस की घात आठ मीटर प्रति सेकंड। अगला सवाल, पानी का पीएच मान कितना होता है? पानी का पीएच मान कितना है? आपको पता ना, पानी का पीएच मान होता है सात। चलो आप मुझे बताओ, आप मुझे बताएं ब्लड, ब्लड का पीएच मान कितना होता है? ब्लड, ब्लड का पीएच मान कितना होता है? अगला सवाल है, आइंस्टीन को, अल्बर्ट आइंस्टीन को किस क्षेत्र में नोबेल पुरस्कार मिला था? किस क्षेत्र में नोबेल पुरस्कार दिया गया है? गुरुत्वाकर्षण, सापेक्षता सिद्धांत, प्रकाश विद्युत प्रभाव या कैथोड? इसका सही आंसर है ऑप्शन सी, प्रकाश विद्युत प्रभाव के खोज के लिए ही अल्बर्ट आइंस्टीन को दिया गया था नोबेल पुरस्कार। अगले सवाल पे आते हैं, स्वेज नहर किसे जोड़ती है? स्वेज नहर किस कहाँ कहाँ को जोड़ती है? तो स्वेज नहर फारस की खाड़ी, अरब सागर, लाल सागर, भूमध्य सागर, भूमध्य सागर, लाल सागर या लाल सागर तथा अरब सागर। तो इसका सही आंसर क्या है? तो इसका सही आंसर है ऑप्शन बी, स्वेज नहर जोड़ती है लाल सागर को भूमध्य सागर से। अगला प्रश्न है, फलों में मीठे स्वाद का कारण क्या है? फल मीठे क्यों लगते हैं? तो फलों में मीठापन का कारण है फ्रक्टोज। फलों के मीठेपन का कारण होता है फ्रक्टोज। अगला प्रश्न है, रेलवे डिब्बों का निर्माण कहाँ किया जाता है? रेलवे के डिब्बे कहाँ बनाए जाते हैं? तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन ए, पेराम्बूर। पेराम्बूर में रेलवे डिब्बे का निर्माण किया जाता है। इसमें से किस रोग को ब्लैक डेथ कहा जाता है? काली मौत के नाम से कौन सा रोग जाना जाता है? तो याद रखें, प्लेग बीमारी को प्लेग ब्लैक डेथ कहते हैं। दुनिया में सबसे ज़्यादा लोग इसी बीमारी से आज तक मरे हुए हैं। अगले सवाल पे आते हैं, मूल रूप से पारित संविधान में कितने भाग थे? यानी जब पहली बार संविधान बनाया गया तो उसमें कितने भाग थे संविधान में? बाईस, तेईस, पच्चीस या अट्ठाईस? तो जब मूल रूप से संविधान बना तो उस समय संविधान में थे बाईस भाग। क्या आपको बता बता सकते हैं कि आज कितने भाग हैं संविधान में? आज आज कितने भाग हैं संविधान के अंदर? अगला सवाल, यदि दो क्रमिक शीर्षों के बीच की दूरी एल है तो उनके तरंग दैर्ध्य को व्यक्त किया जा, जाता है। याद रखें, तरंग दैर्ध्य हमेशा होते हैं बराबर, और किसके बराबर होते हैं? दूरी के। आपने देखा, ऐसे डिजाइन देखा होगा, ऐसे ऊपर नीचे ऊपर नीचे ऐसे चलता है। तो इनके बीच की दूरी बराबर होती है और इनके बीच की दूरी हमेशा एल होती है, यानी जितनी दूरी होती है बीच की हमेशा बराबर, यानी अगर दूरी एल है तो तरंग दैर्ध्य भी एल होगा, यानी कि option option number B, option number B सही आंसर होगा। अगला सवाल, जंग का रासायनिक सूत्र क्या है? यानी जंग का सूत्र क्या है? तो इसमें से देखिए, आपको बताना क्या होता है जंग का, तो F E two O three, ये है जंग का फार्मूला। जंग का फार्मूला होता है F F E two O three. अगला सवाल, त्वरण की एसआई इकाई क्या है? आप इस सवाल को कमेंट में बताएं, बिल्कुल आसान सवाल है, मैं इसका आंसर नहीं बताऊंगा। त्वरण का एसआई मात्रक क्या है? और ज़रूर हाँ, एक एक बात याद रखें कि चैनल को लाइक और शेयर सब्सक्राइब जरूर किया करें, जिससे मैं जल्दी से जल्दी अपने लक्ष्य पर पहुंच पाऊं और मुझे पूरे ऑप्शन मिल जाएं, जिससे कि मैं बड़े लेक्चर बना पाऊं। अगले सवाल पे आते हैं, एंगस्ट्रॉन को को अभिव्यक्त करने के लिए इकाई है। एंगस्ट्रॉन से क्या नापा जाता है? समय, द्रव्यमान, लंबाई या बल? तो आपको पता ना, एंगस्ट्रॉन नापा जाता है लंबाई। एक एंगस्ट्रॉन बराबर होता है ten to the power minus ten angstrom, एक मीटर के बराबर होता है। अगला सवाल है, दस किलोग्राम का एक पिंड जमीन से दस मीटर की ऊंचाई पर है, इसकी स्थितिज ऊर्जा बताओ। स्थितिज ऊर्जा ने कैसे निकालें? आपको पता है स्थितिज ऊर्जा का फॉर्मूला होता है यू बराबर एम जी एच। थोड़ा सा जगह बना के बता देता हूँ मैं आसानी से आपको। तो देखते हैं, एम जी एच, एम है दस किलोग्राम, एम है दस किलोग्राम, जी का मान नाइन पॉइंट एट और एच का मान भी है दस, तो कितना हो जाएगा नाइन एट जीरो जूल। तो यही हो गया सही आंसर नौ सौ अस्सी। तो अब देख लेते हैं ऑप्शन में, ऑप्शन है नौ सौ अट्ठानबे जूल, अट्ठानबे सौ जूल, नौ सौ अस्सी जूल, एक हज़ार जूल या बारह सौ जूल। तो इसका सही आंसर क्या हो गया? तो इसका सही आंसर है ऑप्शन बी बारह सौ जूल। अगला है, महमूद गजनवी का दरबारी इतिहासकार कौन था? उसके दरबार में कौन इतिहासकार रहता था? हसन निजामी, उतबू, उतबी, चंद्रबरदाई, सॉरी चंद्रबरदाई या फिरदौसी। तो आपको पता ना गजनबी के साथ आता उतबी, तो उसका इतिहासकार था उतबी। अगले सवाल पे आते हैं, पानी में लटकते हुए कोलाइडी कण किस प्रक्रिया द्वारा हटाए जा सकते हैं? कोलाइडी विलयन को कैसे अलग किया जा सकता है? तो कोलाइडी विलयन को अलग करने की विधि को कहते हैं अंग्रेजी में कोगुलेशन, यानी हिंदी में ऑप्शन होगा स्कंदन। ये इसका सही आंसर है। अगला सवाल, भारत के संविधान का प्रारूप तैयार करने वाले विधान करने वाले संविधान सभा के सदस्यों को कैसे चुना गया था? तो सदस्यों को कैसे चुना किया गया था? सभी चुनाव के जरिए चुन के आए थे सभी राज्यों से, तो विभिन्न प्रांतों की विधानसभाओं से चुना गया था। ऑप्शन सी होगा, ऑप्शन सी। अगला सवाल है, लाइकेन सबसे अच्छे सूचक हैं। लाइकेन्स किस चीज़ के सबसे अच्छे सूचक हैं? प्रदूषण, जल प्रदूषण, मृदा प्रदूषण या ध्वनि प्रदूषण। तो लाइकेन्स सबसे अच्छे प्रदूषक हैं वायु प्रदूषक के। जहाँ पे वायु प्रदूषण ज़्यादा होंगे वहाँ पर लाइकेन्स नहीं मिलेंगे आपको। अगला सवाल, कनिष्क की राजधानी क्या थी? कनिष्क आपको पता ना, कनिष्क एक राजा था, उसकी राजधानी क्या थी? तो कनिष्क की राजधानी थी ऑप्शन बी पुरुषपुर, पेशावर उसकी सही राजधानी थी। क्या आप बता सकते हैं? कनिष्क राजा था कुषाण वंश का, ये तो आपको पता है, कनिष्क राजा था कुषाण वंश का। आप मुझे ये बताएं कुषाण वंश का संस्थापक कौन था? कुषाण वंश का संस्थापक कौन था? अगला सवाल, राष्ट्रीय युवा दिवस किस दिन मनाया जाता है? राष्ट्रीय युवा दिवस कब मनाते हैं? पंद्रह जनवरी, नौ जनवरी, अट्ठारह जनवरी या बारह जनवरी? तो आपको पता है स्वामी विवेकानंद के जन्मदिन पर मनाते हैं बारह जनवरी को। बारह जनवरी को मनाया जाता है राष्ट्रीय युवा दिवस। अगला प्रश्न, डब्ल्यूटीओ का मुख्यालय कहाँ है? यानी विश्व व्यापार संगठन का मुख्यालय कहाँ है? वियना, पेरिस, बर्न या जिनेवा? तो इसका सही आंसर क्या हो गया? इसका सही आंसर है ऑप्शन डी जिनेवा। जिनेवा में है डब्ल्यूटीओ का मुख्यालय। अगला है, निम्नलिखित में से किसे भारत रत्न नहीं मिला है? लाल कृष्ण आडवाणी, गुलजारी लाल नंदा, राजीव गांधी या अटल बिहारी वाजपेयी? तो आपको पता है ना लाल कृष्ण आडवाणी को अभी तक ये नहीं मिला है। चलो एक कठिन सवाल पूछता हूँ आपसे, बताइए आज तक कितने लोगों को भारत रत्न मिल चुका है? कितने लोगों को भारत रत्न मिल चुका है ये बताना है आपको, कितने लोगों को भारत रत्न मिला। अगला सवाल, वर्धमान ट्रॉफी का संबंध किस खेल से है? कुश्ती, मुक्केबाजी, भारोत्तोलन या कबड्डी? तो वर्धमान ट्रॉफी का संबंध किससे है? ऑप्शन सी भारोत्तोलन। वर्धमान ट्रॉफी दी जाती है भारोत्तोलन के क्षेत्र में। अगला सवाल, पर्यावरण और जलवायु मंत्रालय यानी मिनिस्ट्री ऑफ एनवायरनमेंट ने निम्नलिखित में से किस जानवर के लिए संरक्षण नीति शुरू की है? कौन से जानवर को बचाने के लिए संरक्षण नीति लाई है सरकार? तो इसका सही आंसर क्या है? एक सींग वाला गैंडा। क्या बता सकते हैं कि एक सींग वाला गैंडा कौन से राष्ट्रीय उद्यान में पाया जा सकता है, पाया जाता है? अगला सवाल, देश के राष्ट्रपति महात्मा राष्ट्रपिता महात्मा गांधी की एक सौ इक्यानवीं जयंती पर श्रद्धांजलि अर्पित की गई की गई। गांधी जी ने दक्षिण अफ्रीका में अपने जीवन के कितने वर्ष बिताने के बाद 1915 में लौटे थे? यानी गांधी जी कितने सालों तक अफ्रीका में रहे ये बताना है। पंद्रह, तेईस, उन्नीस या सत्रह। तो गांधी जी तेईस सालों तक अफ्रीका में रहे, उसके बाद नौ जनवरी उन्नीस सौ पंद्रह को भारत आए थे। अगला सवाल है, दुनिया की सबसे लंबी राजमार्ग सुरंग अटल सुरंग की लंबाई कितनी है? अटल सुरंग की लंबाई कितनी है ये बताएँ। और ये बताएँ कि अटल, ये कल के practice set में बताया था मैं कि अटल सुरंग का नाम बदलकर, अटल सुरंग कौन सी सुरंग का नाम बदलकर रखा गया था, आप ये कमेंट में बताएँ। इसकी लंबाई को मैं आपको बताता हूँ। अटल सुरंग की लंबाई है 9.02 किलोमीटर। अटल सुरंग की लंबाई है 9.02 किलोमीटर। अगला सवाल है, हाल ही में भारत सरकार की घोषणा के अनुसार देश भर में कितने, देश भर के शहरों में लगभग कितने प्रतिशत खुले में शौच मुक्त हो गया है? यानी भारत कितने प्रतिशत खुले में शौच मुक्त हो चुका है? ओडीएफ, ओपन डिफिकेशन फ्री। तो याद रखें, इस समय जब तक ये वीडियो बना रहा हूँ तब तक तो भारत 100% सरकार के अनुसार ओडीएफ हो चुका है, लेकिन ये रिपोर्ट के अनुसार 97% सही आंसर होगा। अगला सवाल है, व्यक्तियों के किस समूह ने रसायन विज्ञान नोबेल पुरस्कार 2020 जीता है? 2020 का रसायन विज्ञान पुरस्कार किसने जीता है ये बताएँ। आप मुझे कमेंट में बताएँगे 2021 का, ये ज़रूरी है, मैं अभी 2020 के कुछ करंट अफेयर्स करवा रहा हूँ। तो इसका सही आंसर है इनेमुअल, इमैनुअल कारपेंटियर और जेनिफर ए डुडोना, यानी कि ऑप्शन नंबर सी। इन्होंने 2020 का केमिस्ट्री में नोबेल पुरस्कार जीता है। आप कमेंट में मुझे बताएँ कि 2021 का नोबेल किसने जीता है केमिस्ट्री के लिए। अगला, हाँ ये अच्छा है, बताइए यादा यादा वायरस का संबंध कौन से देश से है? हाल ही में यह वायरस ढूंढा गया था, कौन से देश में मिला था यादा यादा वायरस? ऑस्ट्रेलिया, ऑस्ट्रेलिया के मच्छरों में, भारतीय चूहों में, अमेरिका हिरण में या पाकिस्तानी बिल्ली से कहाँ मिला था यादा यादा वायरस? तो इसका सही आंसर यादा यादा जो वायरस मिला था ये मिला था अमेरिका में, अमेरिका के हिरणों में पाया गया था वायरस।
अगला सवाल है, अंतर्राष्ट्रीय बुकर पुरस्कार 2020 के संबंध में कौन सा कथन असत्य है? 2020 का करंट अफेयर से आप 2021 में मुझे बताइए कि बुकर पुरस्कार और मैन बुकर पुरस्कार किसे मिला है। बाकी मैं इसका रिवीजन अलग से करवाऊंगा। आप बताएंगे कि 2020 का बुकर पुरस्कार और अंतर्राष्ट्रीय बुकर पुरस्कार किसे मिला है। तो अब सवाल पे आते हैं, अंतर्राष्ट्रीय बुकर पुरस्कार 2020 के संबंध में कौन सा कथन असत्य है, ये बताना है आपको। यह पुरस्कार मारिके लुकास रिजनेवेल्ट को दिया गया था, ये बात बिल्कुल सही है। अगला है, यह पुरस्कार उनकी पुस्तक द डिस्कम्फर्ट ऑफ इवनिंग के लिए दिया गया था, ये बात भी सही है। अगला है, उनका संबंध पोलैंड से है, ये बात गलत है, वो पोलैंड की नहीं है। अगला ऑप्शन है, यह पुरस्कार पाने वाली वह सबसे कम उम्र की महिला है, ये बात भी बिल्कुल सही है। यानी कि इसका सही आंसर हो गया ऑप्शन सी, ये इसमें गलत है। अगले सवाल पे आते हैं, हाल ही में हाल ही में चर्चा में रहा प्रोजेक्ट चीता किसके द्वारा शुरू किया गया? प्रोजेक्ट चीता किसने शुरू किया था? डीआरडीओ, इसरो, भारतीय सशस्त्र बल या पर्यावरण मंत्रालय। तो प्रोजेक्ट चीता शुरू किया गया है इसरो के द्वारा। अगले सवाल पे आते हैं, पुस्तक अमेजिंग अयोध्या पुस्तक की लेखक कौन, लेखिका कौन है? अमेजिंग अयोध्या पुस्तक की लेखिका कौन है? तो अमेजिंग अयोध्या पुस्तक की लेखक हैं नीना रॉय, नीना रॉय इनकी लेखिका हैं। अगला सवाल है, डब्ल्यू एच ओ द्वारा जारी घोषणा के अनुसार कौन सा देश मीजल्स यानी खसरा और रुबेला, मीजल्स और रुबेला वायरस से पूरी तरह से मुक्त हो गया है? कौन सा देश है जो दो पूरी तरह से मीजल्स और रुबेला से मुक्त हो गए हैं? तो इसका सही आंसर है मालदीव, श्रीलंका और मालदीव दोनों, यानी कि ऑप्शन ए और बी दोनों, दोनों देश डब्ल्यू एच ओ के अनुसार मीजल्स और रुबेला से फ्री हो गए हैं। अंतिम सवाल है आज का, सौभाग्य योजना का संबंध किससे है? सौभाग्य योजना में क्या किया जा रहा है? महिलाओं का सशक्तिकरण, बुजुर्गों का सशक्तिकरण, या हर घर बिजली पहुंचाई जा रही है, या सभी को मुफ्त सिलेंडर देना। इसका उद्देश्य क्या है? तो सौभाग्य योजना का संबंध है हर घर बिजली पहुंचाना। उम्मीद है प्रैक्टिस अच्छी चल रही होगी। लाइक, शेयर और सब्सक्राइब जरूर कह दें, कर दें, जिससे कि आगे चैनल बढ़े तो मुझे ज़्यादा फीचर मिल पाएँ और मैं ज़्यादा अच्छा कर पाऊँ। धन्यवाद। जय हिंद।